Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग Current Affairs और GK revision का अपना series कर रहे हैं 28, ठीक है। तो अगर आप लोग टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे हमें फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं, और अगर यहाँ पे आप पहली बार आए हैं यूट्यूब पे तो आप हमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं इसको। बाघों की संख्या को दुगुनी करने के लिए टी क्रॉस टू अवार्ड किस टाइगर रिजर्व को दिया गया? तो ये टी क्रॉस टू अवार्ड क्यों दिया जाता है? तो ये दिया जाता है बाघों की संख्या को दुगुनी करने के लिए, और ये जो है दिया गया सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को, और ये कहाँ पे है? इरोड जिले में है, तमिलनाडु में। राष्ट्रीय डुगोंग संरक्षण केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया? तो डुगोंग को जो है समुद्री गाय भी कहा जाता है, ये एक मैमल है और इसको जो है स्थापित किया गया तमिलनाडु में, ठीक है। तो डुगोंग संरक्षण केंद्र तमिलनाडु में स्थापित किया गया। Vikram Sarabhai children innovation centre कहाँ पे प्रारंभ किया गया? तो अभी ये हाल ही में जो है फरवरी माह में स्टार्ट किया गया Vikram Sarabhai children innovation centre कहाँ पे? गुजरात में। भारत का पहला शहर जहाँ पर वाटर मेट्रो स्टार्ट की गई, तो वाटर मेट्रो स्टार्ट की गई आपकी कोच्चि केरल में, ठीक है ना। आपको बताया गया था कि वाटर टैक्सी जो है किस शहर में स्टार्ट की गई है, अभी हाल ही के Current Affairs में बताया गया था, तो आप लोग कमेंट करके बताना कि वाटर टैक्सी जो है कहाँ पे स्टार्ट की गई, किस शहर में। हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन किया, आयोजन किया गया था तो वो किया गया था यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में। और ये जो आपका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था इसका विजेता कौन था? तो विजेता था आपका ऑस्ट्रेलिया। संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त अरब अमीरात की यानी कि यूएई की राजधानी क्या है? तो यहाँ की जो राजधानी है वो है आपकी अबू धाबी, ठीक है। विश्व की पहली पेपरलेस सरकार कहाँ की है? तो ये आपके दुबई, यूएई, ये भी आपका संयुक्त अरब अमीरात का जो है शहर है, ठीक है ना। यहाँ पे विश्व की पहली पेपरलेस सरकार बनी है। अगला है हमारा मंगल ग्रह के लिए होप मिशन किस देश के द्वारा भेजा गया? तो होप मिशन किसके लिए है? तो ये आपका मंगल ग्रह पे भेजा गया है, ठीक है ना। और ये जो है संयुक्त अरब अमीरात का जो है ये मिशन है होप मिशन, ठीक है, मंगल ग्रह के लिए। अब्राहम समझौता किन दो देशों के मध्य में हुआ था? तो अब्राहम एकॉर्ड जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है समझौता था, ठीक है। ये समझौता कराया था किसने? तो समझौता कराया था अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने, और ये इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई के मध्य में हुआ था। तो ठीक है, इजराइल और यूएई के मध्य में आपका अब्राहम समझौता हुआ था। राष्ट्रीय जलमार्ग वन की लंबाई अगर आपसे पूछ ली जाए तो ये होती है आपकी 1620 किलोमीटर। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि राष्ट्रीय जलमार्ग वन कहाँ से कहाँ तक है और किस नदी पर है, ठीक है। और राष्ट्रीय जलमार्ग टू के बारे में भी इसी संबंधित क्वेश्चन बता-, बताएंगे कि कहाँ से कहाँ तक है और किस नदी पर है। इसकी लंबाई मैं आपको बता दे रहा हूँ आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर राष्ट्रीय जलमार्ग टू की, और राष्ट्रीय जलमार्ग वन की लंबाई कितनी है? 1620 किलोमीटर।
भारत की पहली पेपरलेस अदालत कौन सी है? तो पेपरलेस अदालत जो बनने के लिए तैयार है वो है आपकी केरल उच्च न्यायालय, ठीक है ना। तो केरल हाई कोर्ट जो है ये भारत की पहली पेपरलेस अदालत जो है बनी है। जम्मू कश्मीर में बैगनी क्रांति के तहत किसकी खेती की जा रही है? तो बैगनी क्रांति के तहत की जा रही है लेवेंडर की खेती, ठीक है। बैगनी क्रांति जो है ये किससे संबंधित है? लेवेंडर की खेती से। और ये कौन सा मिशन है? तो एरोमा मिशन के तहत जो है ये खेती की जा रही है, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर में। याद रखना राज्य का नाम भी इंपॉर्टेंट है। शीतकालीन ओलंपिक खेलों में जाने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन था? तो अभी हाल ही में शीतकालीन ओलंपिक हुए बीजिंग में, ठीक है ना। तो यहाँ पे जाने वाला एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन था? तो वो था आपका आरिफ खान, ठीक। तो अगले जो है शीतकालीन ओलंपिक कहाँ पे होंगे ये आपको बताया गया है, आप कमेंट करके बताना कि अगले शीतकालीन ओलंपिक आपके कहाँ पर होंगे। Oil and natural gas corporation यानी कि ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो वो बनी है अलका मित्तल, ठीक। तो आपको कई बार ये बताया जा चुका, आपको याद होना चाहिए। पीएम आवास योजना ग्रामीण, तो पीएस आवास योजना यानी कि ग्रामीणों के लिए ये कब लॉन्च की गई? तो ये लॉन्च की गई थी 2016 में, ठीक है ना। और इसके तहत जो है कब तक सभी गरीबों के लिए एक घर की बात की गई थी? तो 2022 तक, ठीक है। लेकिन अब इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? अब इसको बढ़ाकर 2024 तक कर दिया गया है, ठीक है ना। अब तक ये जो लक्ष्य था वो 2022 तक था, लेकिन अब इसको बढ़ा के 2024 तक कर दिया गया है। मेक इन इंडिया कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया, तो मेक इन इंडिया प्रारंभ कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था 25 सितंबर 2014 को, ठीक है। मेक इन इंडिया कार्यक्रम। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो कि आपके एलपीजी गैस से संबंधित योजना है, ठीक है ना, एलपीजी गैस से संबंधित योजना है, ये कब से स्टार्ट की गई? तो 1 मई 2016 को स्टार्ट की गई थी। और ये कहाँ से प्रारंभ किया गया था? तो ये बलिया उत्तर प्रदेश से प्रारंभ किया गया था। उसके बाद जब आपका ये योजना आपका कंप्लीट हो गया, उसके बाद उज्ज्वला टू योजना स्टार्ट की गई, ठीक है ना, और भी लोगों को गैस कनेक्शन प्रदान करने के लिए। और ये जो है कब स्टार्ट की गई? तो ये स्टार्ट की गई 10 अगस्त 2021 को। कहाँ से? तो ये महोबा जिला उत्तर प्रदेश से इसको स्टार्ट किया गया, ठीक है। सहज बिजली हर घर योजना ना, ये पहले भी आपके exam में पूछा जा चुका है कि सौभाग्य योजना का संबंध किससे है? तो ये आपके बिजली से है, ठीक है ना, हर घर बिजली से संबंधित ये योजना है। और इसको कब प्रारंभ किया गया? तो इसको प्रारंभ किया गया था 25 सितंबर 2017 को, ओके। समुद्री वर्षा वन किसको कहा जाता है? तो जो आपके कोरल होते हैं यानी कि प्रवाल होते हैं, इनको बोलते हैं हम लोग समुद्री वर्षा वन। तमिलनाडु के तट को क्या कहते हैं? तो तमिलनाडु का तट जो होता है इसको बोलते हैं कोरोमंडल तट, ठीक है। आपका भारत का ये निचला हिस्सा इधर की ओर आपका होता है तमिलनाडु का तट, और लौटते हुए मानसून से जो है इस पे वर्षा होती है, ठीक है ना। आते हुए मानसून से ये यहाँ वर्षा नहीं होती क्योंकि ये वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है, ठीक। तो लौटते हुए मानसून से आपके कोरोमंडल तट पे वर्षा होती है। तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो जो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है ये है आपका भरतनाट्यम। कुल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं अगर आप लोगों को पता हो और आप कमेंट करना चाहते हो तो आप बताइएगा कुल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं।
मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर स्थित है मदुराई। मदुराई कहाँ पे है? तमिलनाडु में। और ये जो मीनाक्षी मंदिर है किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये वैगई नदी के किनारे स्थित है। ओके, भारत का पहला भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो जो पहला आईआईटी था, फर्स्ट आईआईटी, वो आपका स्थापित किया गया था कहाँ पे? खड़गपुर में। और ये किस सन में स्थापित हुआ था? तो 1951 में स्थापित किया गया था। भारत का नवीनतम रेलवे जोन यानी कि जो अट्ठारहवां रेलवे जोन बना है वो कौन सा है? तो वो है आपका साउथ कोस्ट रेलवे। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है साउथ कोस्ट रेलवे का? तो इसका मुख्यालय है विशाखापत्तनम में। ओके, भारत में पहला तेल का कुआँ कहाँ पर खोदा गया? तो ये खोदा गया कहाँ पे? डिगबोई, असम में। हारमुज जल संधि किन दो भागों को जोड़ती है? तो जो हारमुज की जल संधि है ये जोड़ती है फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से। ओके, हारमुज की जल संधि फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ती है। ईरान की नई मुद्रा अगर आपसे पूछ ली जाए तो ये है आपकी टोमान। और आर्द्र भूमि से संबंधित जो आपका रामसर कन्वेंशन यानी कि रामसर सम्मेलन हुआ था, ये किससे संबंधित है ये भी आपको याद रखना है कि आर्द्र भूमि से संबंधित ये सम्मेलन था और ये हुआ था 2 फरवरी 1971 को। कोनेरू हम्पी ये एक खिलाड़ी का नाम है, एक महिला खिलाड़ी हैं, किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपके शतरंज के खेल से यानी कि चेस के खेल से। भारत की पहली महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है? तो पहली जो महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं उनका नाम है विजय लक्ष्मी सुब्बारामन, ठीक है ना। तो विजय लक्ष्मी सुब्बारामन ये पहली महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं। और अगर आपके पुरुष शतरंज ग्रैंड मास्टर की बात होगी तो इनको आप जानते हैं, क्या नाम है इनका? विश्वनाथन आनंद। तो महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर का नाम भी आप याद रखेंगे, क्या नाम है? विजय लक्ष्मी सुब्बारामन, ठीक है ना। हाल ही के प्रस्तुत बजट में धन प्राप्ति का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? यानी कि सरकार के पास जो धन आता है वो कहाँ से सबसे ज़्यादा आता है? तो ये जो है अलग-अलग जो है विश्व बैंक से या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक से, इन सब जगहों से जो उधार लेती है सरकार, तो वहाँ से इसके पास धन जो है सबसे ज़्यादा आता है, ठीक है ना, बजट के लिए। और प्रस्तुत बजट में धन व्यय का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो जो व्यय होता है वो उसका सबसे बड़ा स्रोत क्या है? यानी कि जो खर्च जो है सरकार को पड़ता है वो आपका ब्याज की अदायगी में, यानी कि जो ये उधार लेती है इसका ब्याज देने में सबसे ज़्यादा खर्च होता है, ठीक है ना। आयकर और निगम कर किस प्रकार के कर हैं? तो आयकर यानी कि आपका इनकम टैक्स हो गया, निगम कर हो गया, ये सब आपके किसके हैं? ये सब प्रत्यक्ष कर हैं। अगर आपको पता हो कि जीएसटी किस प्रकार का जो है कर है तो आप कमेंट करके बताना कि जीएसटी किस प्रकार का टैक्स है। ओके, आयकर और निगम कर किस तरह के हैं? तो ये आपके प्रत्यक्ष कर हैं यानी कि डायरेक्ट टैक्स हैं। चेलैया समिति का संबंध किससे है? तो चेलैया समिति का संबंध आपके टैक्स रिफॉर्म से है यानी कि कर सुधारों से, ठीक है। पहले भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया exam में, याद रखिएगा आप। चेलैया समिति का संबंध कर सुधार यानी कि टैक्स रिफॉर्म से है।
नाटो की स्थापना अगर आपसे पूछ ली जाए कब की गई, तो नाटो की स्थापना की गई थी 1949 में। और नाटो में वर्तमान में कुल कितने देश शामिल हैं, तो कुल जो है आपके 30 देश शामिल हैं, ठीक है। शतरंज दिवस ये कब मनाया जाता है, तो शतरंज दिवस मनाया जाता है आपका 20 जुलाई को। और केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया जाता है, तो ये होता है आपके 24 फरवरी को, ठीक है ना। तो 24 फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस और आपका शतरंज दिवस कब होता है, 20 जुलाई को। अब देखते हैं 25 फरवरी के कुछ महत्वपूर्ण Current Affairs को। 22 फरवरी 2022 में किसने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण डैशबोर्ड लॉन्च किया, ठीक है ना। अभी आपको बताया गया कि प्रामी-, अ, ग्राम, अ, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण जो है आपकी पहले लॉन्च हो चुकी थी 2016 में, ठीक है ना। ये आपका इसको जो है, अ, इस पर नज़र रखने के लिए एक डैशबोर्ड लॉन्च किया गया, जो, अ, किसके द्वारा ज-, लॉन्च किया गया, वो लॉन्च किया गया गिरिराज सिंह के द्वारा। हाल ही में किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने 5 बार के विश्व चैंपियन मैग्नस कार्लसन को पराजित किया है? तो मैग्नस कार्लसन जो है ये विश्व चैंपियन है किसमें, शतरंज के खेल में, ठीक है ना। और 5 बार से ये विश्व चैंपियन थे, जिसको जो है भारत के एक शतरंज खिलाड़ी ने पराजित किया है, जिसका नाम क्या है, रमेश बाबू प्रज्ञानानंद। और इनकी उम्र क्या है, इनकी उम्र है 16 वर्ष, ठीक है ना। तो सोलह सोलह वर्ष के हैं ये रमेश बाबू प्रज्ञानानंद। समुद्री वन्यजीव अपराधों से निपटने के लिए हाल ही में किस राज्य सरकार ने मरीन एलीट फोर्स का गठन किया? तो मरीन एलीट फोर्स का गठन किस राज्य सरकार ने किया है, किसके लिए किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। समुद्री वन्य जीव अपराधों से निपटने के लिए, यानी कि जो समुद्री जीवों की तस्करी होती है उसके लिए, तो ये किया गया है तमिलनाडु के द्वारा। भारत के बाहर किस देश में पहला भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया जाएगा? तो पहला जो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान भारत के बाहर स्थापित किया जाएगा वो किया जाएगा आपके दुबई में, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई में, ठीक है ना। तो दुबई यूएई, ठीक है, यहाँ पे ये स्थापित किया जाएगा पहला जो है आपका आईआईटी भारत के बाहर। भारत में पहला कहाँ पे किया गया था वो आपको बताना है कमेंट करके, क्योंकि अभी आपको ऊपर बताया गया कुछ देर पहले कि भारत में जो पहला आईआईटी था वो कहाँ पे स्थापित किया गया। 23 फरवरी को केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहाँ पर निकर्षण सदन म्यूजियम का उद्घाटन किया है? तो ये जो निकर्षण सदन म्यूजियम का उद्घाटन किया गया है ये किया गया है विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में। तो अगर आपको ये चीज़ें अच्छी लगी हों तो आप कमेंट करके बताइएगा, ओके। कमेंट जरूर कर दिया कीजिए कुछ भी, और वीडियो आप शेयर कर दिया कीजिए, ठीक है। वीडियो को आप लाइक कर दिया करें। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।